हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ बहुत बढ़िया होंगे। तो आज की वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है फ्रेंड, ज़ीरो कॉस्ट में है और कुछ ऐसे आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो आपको पता ही होने चाहिए। कभी ना कभी लाइफ में आपको इन छोटे छोटे से आइडियाज़ की ज़रूरत पड़ सकती है फ्रेंड। तो वीडियो ज़ीरो कॉस्ट में होने वाली है, लेकिन बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आपके साथ मैं जो भी टिप्स शेयर करूँगी आपको ये काफ़ी पसंद आने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो आज का सबसे पहला टिप्स है मेरा, ये होने वाला है बच्चों की रेजर को लेकर। बच्चे हमारे जब होमवर्क करते हैं, जो कच्ची पेंसिल से लिखते हैं या फिर ड्राइंग करते हैं, तो वो इस तरह की इरेजर का यूज करते हैं, जिससे कि ये यूज करते करते इतनी काली हो जाती है कि देखने में अच्छी नहीं लगती है और बच्चा जब भी कुछ भी मिटाता है तो पेपर काला होने लगता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैंने सरसों का ऑयल लिया हुआ है ये, और इसी सरसों के ऑयल से ना हम आज इसे क्लीन करने वाले हैं रेजर को। देखिए मैं आपको क्लीन करके भी दिखा रही हूँ, आप यहीं पर देखते रहिएगा फ्रेंड, कुछ भी नहीं लगाऊंगी इसमें मैं और भी कोई चीज़ यूज नहीं करने वाली हूँ। केवल सरसों के ऑयल का ही यहाँ पर कमाल होने वाला है। न तो साबुन, सरफ, शैम्पू कुछ भी इसमें मैं नहीं लगाने वाली हूँ, ना ही कोई हमें केमिकल की ज़रूरत पड़ने वाली है इसे क्लीन करने के लिए। बस आपको थोड़ा सा फिंगर पर ये ऑयल लेना है सरसों का और इस रबड़ पर इस तरीके से थोड़ा सा रफ कर दीजिएगा आप, ये देखिए, और हाथों से ही आप क्लीन कर लेंगे, कुछ और चीज़ आपको लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, वीडियो अगर आज का थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को दबाकर ऑल पर सेट ज़रूर कीजिएगा, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी सूचना आपको सबसे पहले मिल जाए और आप इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियो का लाभ समय अनुसार उठाए पाएँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, मैं आपको क्लीन करके भी दिखा रही हूँ इस रबड़ को। ये देखिए मैंने ये क्लीन कर ही ली है। अब हम करेंगे क्या, इसे ना किसी भी साफ से कॉटन के कपड़े से क्लीन कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमें पानी वगैरह की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। यहाँ पर बस आपको किसी भी कपड़े से, हैंकी से इसे क्लीन कर लेना है, यानी कि इस पे ऑयल नहीं रहना चाहिए। अगर इस पे ऑयल रहेगा तो फिर ये हाथ से फिसलेगी और बच्चा इसे कुछ भी मिटा नहीं पाएगा। तो यहाँ पर आपको बस यही ध्यान देने वाली बात है कि इसमें थोड़ा सा भी ऑयल लगा हुआ नहीं होना चाहिए, आपको ये अच्छे से क्लीन करनी पड़ेगी। और देखते ही देखते आपके सामने मैंने इस रबड़ को बिल्कुल क्लीन कर दिया है फ्रेंड। ऐसा लग रहा है जैसे मैंने अभी मार्केट से नई खरीदी है। ये देखिए इस तरीके से अगर आपके बच्चे की रेजर भी कभी बेकार हो जाती है, काली हो जाती है, तो आप थोड़े से समय में इसे बिल्कुल एकदम चमका सकते हैं, चकाचक कर सकते हैं। बिल्कुल एकदम ये ब्लैक से वाइट हो चुकी है फ्रेंड। आशा करती हूँ ये वाली ट्रिक आपको पसंद ज़रूर आई होगी।
तो यहाँ पर केवल थोड़े से ऑयल से ही मैंने इस रबड़ को क्लीन कर लिया है फ्रेंड। आप भी अपने बच्चों की रबड़ को इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। अब इसके जो अगला आइडिया है वो भी अच्छा होने वाला है फ्रेंड। यहाँ पर देखिए मैंने ये साबुन लिया हुआ है नहाने का। और देखिए फ्रेंड, हम करते क्या है कि सभी के पास हैंड वॉश नहीं होता है, क्योंकि काफ़ी घरों में इस तरीके से साबुन को यूज किया जाता है हैंड वॉश करने के लिए भी। तो हम इसे ना वॉश बेसिन पर रख देते हैं, हाथ धोते हैं और डायरेक्ट नीचे इसी तरीके से वॉश बेसिन पर टिका के रख देते हैं, जिससे कि नीचे से गलता रहता है, इसमें पानी रहता है तो सूखता नहीं है, तो ये गलता रहता है, जिससे हमारा साबुन बर्बाद होता रहता है, ज़्यादा घुल जाता है। तो आपके पास देखिए कोई इस तरीके का खिलौना हो, देखिए ये फिरकी है घुमाने वाली, तो मेरे घर में रखी हुई थी, तो मेरे बच्चों के पास थी, तो बच्चों की थी, मैंने ये ले ली है फिरकी। अब देखिए फ्रेंड, आपके पास फिरकी तो नहीं होगी, अगर हो सकती है तो ले सकते हैं, और नहीं है तो आपको करना क्या है, किसी भी खाली बोतल का आपको ढक्कन ले लेना है और ढक्कन को इसी तरीके से साबुन में सेट कर देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से अभी होगा ना, थोड़ा सा स्टैंड का काम करेगा, तो साबुन स्टैंड आपका बन के तैयार हो जाएगा। और आप इसे जब भी इस तरीके से हाथ धोने के बाद वॉश बेसिन पर रखेंगे तो नीचे से ड्राई होता रहेगा, क्योंकि इसके नीचे से एयर जाती रहेगी, तो ये नीचे से गीला नहीं रहने वाला है। तो आपका साबुन गलेगा भी नहीं ज़्यादा और लॉन्ग टाइम तक चलता भी रहेगा और ये ड्राई भी रहेगा। आशा करती हूँ ये छोटा सा टॉपिक भी आपको पसंद ज़रूर आया होगा। तो आपका साबुन अब बर्बाद नहीं होगा फ्रेंड। अब इसके अगली टिप्स होने वाली है हमारे रील को लेकर। ये जो हमारे घर में इस तरीके की रील और फिरकी होती है ना, तो इसको मतलब कि हमें खोजना बहुत पड़ता है। अगर हम रील ढूंढ लेते हैं तो ये फिरकी हाथ नहीं लगती है, और अगर फिरकी मिल जाती तो रील हाथ नहीं लगती है। कभी-कभी ऐसा ही हो जाता है। तो क्यों ना कुछ ऐसा करें कि इन फिरकी को और रील को दोनों को एक साथ ऑर्गेनाइज कर दें, यानी कि सेट कर दें। तो यहाँ पर आपको लेनी है ये बारीक वाली रबड़, और रबड़ को ना मैंने फिरकी के अंदर से डाल दी है और कुछ इस तरीके से इसमें एक फंदा जैसा लगा देना है। ये देखिए तो बहुत अच्छे से ये नोट लग जाती है फ्रेंड इसमें। ये देखिए बाद में आप इसे खोल भी सकते हैं, यानी कि ये खुलेगी नहीं, ये खुल भी जाएगी, ऐसी नोट होती है ये। आप थोड़ा सा इसे पकड़ के खींचेंगे रबड़ को तो ये अपने आप ही खुल भी जाएगी। बस आपको ये रील के साथ इसे अटैच कर देना है। रील में मैंने डाल दिया और जो रील के धागे का एंड है ना वो भी इसी रबड़ के अंदर मैंने फिक्स कर दिया है। ना तो रील का एंड खुलेगा यानी कि धागा खुल के बेकार होगा, और ना ही आपकी फिरकी इधर उधर घूमती फिरेगी, यानी कि आपको समय अनुसार मिल जाएगी। तो दोनों चीज़ें आपकी एक ही जगह पर व्यवस्थित रहेंगी तो समय पर आपको यूज करने के लिए मिल जाएंगी, आपको इधर उधर खोजने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो आप इस तरीके से अपनी चीज़ों को व्यवस्थित करते हैं फ्रेंड तो आपका समय भी बचता है और आपको इधर उधर चीज़ें ढूंढनी भी नहीं पड़ती हैं। तो आशा करती हूँ ये वाला आइडिया भी आपको पसंद ज़रूर आया होगा। अब देखते हैं फ्रेंड इसके अगले tips. तो यहाँ पर मैंने ये बिंदी ली हुई है। तो बिंदी का जो मतलब यूज़ है चिमटे में वो क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। कभी कभी ऐसा होता है फ्रेंड, बिंदी का जो मतलब कि ये गम होता है ना, माथे पर खुजली करने लगता है। तो आप सबसे पहले चिमटे को गर्म कर लीजिए, थोड़ा सा गर्म करने के बाद आप हटा लीजिए चिमटे को, फिर आप उस पर ना बिंदी चिपका दीजिए, फिर आप अपने माथे पे लगाइएगा। तो इससे होगा कि माथे में जो एलर्जी होती है वो आपके माथे में नहीं होगी, यानी कि आपको खुजली नहीं मचेगी। जब इसका ये गोंद थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो बहुत अच्छे से वर्क भी करेगा और आपके माथे पे खुजली भी नहीं होगी। और देखिए फ्रेंड, एक यूज और बता रही हूँ आपको मैं बिंदी का। इसमें यानी कि हमें यहाँ पर पहले तो मैं बिंदी के पत्ते ना ये सेट करके रख लेती हूँ ताकि समय पर मुझे मिल जाए। मैंने दोनों पत्तों में ही रबड़ डाल के रख दी, अब ये दोनों मुझे एक ही जगह पर मिल जाएंगे समय अनुसार। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, अब हम करेंगे खाली बिंदी के पत्ते का यूज़। तो यहाँ पर मैंने ये पत्ता लिया है और मैंने चिमटे के अंदर ही सेट कर दिया। इससे ये फ़ायदा हमारा होने वाला है कि जो हमारा chimta होता है ना, थोड़ा हम इसे कहीं पे भी रखते हैं बर्तनों में तो ये स्पेस बहुत ज़्यादा लेता है, क्योंकि आगे की तरफ से ये काफ़ी चौड़ा होता है। तो जब भी हम इसे रखते हैं तो दो बर्तनों की जगह तो अकेला ही घेर लेता है,
यानी कि और बर्तनों को रखने के लिए जगह नहीं बचती है। तो आप अगर इस तरीके से इस बिंदी के पत्ते को इसमें आगे से डाल के रख देंगे ना, तो जो इसका आगे वाला मुंह है खुला हुआ वो एकदम क्लोज हो जाएगा। ये देखिए, फिर आप इसे कहीं पे भी टांगेंगे तो ये बिल्कुल भी स्पेस नहीं लेगा, थोड़ी सी जगह में ही ये आराम से ऑर्गेनाइज हो जाएगा और आप और भी बर्तन इसी के साथ में टांग पाएंगे।
तो इस तरीके से आप बिंदी के खाली पत्तों का यूज भी चिमटे में कर सकते हैं फ्रेंड। आशा करती हूँ आज के ये छोटे-छोटे से टॉपिक आपको पसंद आए होंगे और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल भी रही होगी। जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ फ्रेंड कि जाते जाते आप भी वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.